Hello guys, welcome back to my channel again, it's abby Bonsai here. आप जो मेरे सामने कटिंग देख रहे हैं जिसको मैंने पानी में रूटिंग किया हुआ है, इसका नाम है streblus asper, जिसको हम serut bonsai के नाम से भी सर्च कर सकते हैं गूगल के अंदर, आप सर्च करके देख लीजिए। ये गाइस बहुत ही ज़्यादा काम आता है थाईलैंड वगैरह साइड में, जिसको बहुत ही अच्छे डेकोरेट करते हैं इस पेड़ से, बाउंड्रीज लगाते हैं घर के बाहर, जो बहुत ही ज़्यादा घना होता है, जो बेस्ट हो जाता है एक bonsai बनाने के लिए, इसलिए मैंने ये ट्री चूज़ किया है। तो वो कटिंग मैंने इस वाले प्लांट से लिया था, तो इसकी ग्रोथ तो वापस आ गई है और उसके रूटिंग्स आ गए हैं। सो गाइस आप ये देखिए कि इसके जो ग्रोथ्स हैं वो काफ़ी जल्दी आ जाते हैं, तीन तीन चार चार दिन में आ जाते हैं। सो गाइस ये bonsai के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है, बट एक चीज़ मैंने सीखी है कि आप इसको समर में प्रूनिंग या तो समर में इसका कटिंग ना लगाइए, थोड़ा इशू हो सकता है, क्योंकि मैंने तीन चार कटिंग लगाए थे वो ग्रो किया नहीं, ये एक ही ग्रो किया है, वो भी लकीली किया है। मैं दिखाता हूँ आपको। गाइस ये एक और कटिंग है जो मैंने पानी में ग्रो करने का ट्राई किया था। सो गाइज़ ये तो नीचे से सड़ने लग गया है, तो ये बहुत ही गलत हो गया, क्योंकि इसका स्ट्रक्चर मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा था। मैं आपका इसका स्ट्रक्चर दिखाता हूँ। अगर ये bonsai बन जाता, अगर इसकी रूटिंग आ जाती तो गाइज़ ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा शेप पकड़ लेता bonsai का, बट इसका नसीब वैसा नहीं था। सो गाइज़ ये देखिए, ये अपराइट स्ट्रेट bonsai कितना अच्छा बन सकता था, बट ये ग्रो नहीं किया। इसके थोड़े बहुत रूटिंग्स भी हैं, फिर भी ये ग्रो नहीं कर पाया, जिसका मुझे बहुत ही ज़्यादा दुख है। पर कोई बात नहीं, हमारा जो रूटिंग कर गया है हम उस पर वर्क करते हैं। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने लिया है एक प्लास्टिक का कंटेनर, जिसके नीचे बड़े-बड़े छेद हैं जो वाटर ड्रेनेज के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। सो गाइज़ इसको हम लेंगे क्योंकि मेरे पास कंटेनर अभी है नहीं। सो गाइज़ इसी में हम ग्रो कर लेंगे। सो गाइज़ हम ले लेते हैं यहाँ पे हमारा रूटिंग हुआ हुआ कटिंग, जिसके रूट्स को हम थोड़ा ट्रिम कर देंगे ताकि वो हमारे बॉक्स में इजीली बैठ जाए। सो गाइज़ ये टोटली मैं रिस्क ले रहा हूँ इस ट्री को लेके, मुझे नहीं पता ये सर्वाइव कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, क्योंकि काफ़ी सारे कटिंग्स इसके मर गए। सो गाइज़ होप ये भी सर्वाइव कर जाए। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने लिया है नॉर्मल गार्डन सॉइल। मैं इसको कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं दूंगा क्योंकि अभी भी इसका रूटिंग आया है, नया रूटिंग है, शायद ये फर्टिलाइज़र सहन नहीं कर पाए। सो गाइज़ हम इसको नॉर्मल ग्रेवल साइज़ के गार्डन सॉइल में ही रखेंगे। तो रूट्स को मैं स्प्रेड करके इसको छोटे से पत्थर पे बिठा दूंगा और उसके ऊपर से मैं मिट्टी डाल दूंगा ऐसे।
आई विश कि ये ट्री ग्रो हो जाए गाइज। अगर ये ग्रो हो गया तो एक बहुत ही अच्छा छोटा सा मामे या तो शोइन bonsai मैं आपके सामने दिखाऊंगा। बट अगर ये मर गया, जिसके चांसेस ज़्यादा है कि ये मर जाए, बट अगर ये ग्रो कर गया तो बहुत ही अच्छी बात होगी। पर कोई इशू नहीं है गाइज, इसका जो मदर प्लांट है वो है हमारे पास और वो अच्छा ग्रो कर रहा है, तो कोई इशू की बात नहीं है। हम फ्यूचर में उसमें से कटिंग ले लेंगे और मैं मानसून तक वेट करूँगा। तो गाइज हम इसको वाटरिंग कर देते हैं और देखते हैं कितने दिन में ये ग्रो करता है कि नहीं करता है। गाइज इस ट्री की एक बहुत बुरी चीज़ है कि अगर ये मर रहा होता है ना तो कई दिनों तक इसके पत्तों पे पता नहीं चल रहा होता है।
सो गाइस आज सात दिन हो चुके हैं इसको रिपोर्ट किए हुए हैं, तो आप इसका अपडेट देख सकते हैं यहाँ पे। जैसे हमने यहाँ पे प्रेडिक्ट किया था कि ये जो कटिंग है ये अच्छे से ग्रो नहीं करेगा, ऑब्वियसली, क्योंकि सारे पेड़ एक जैसे नहीं होते हैं। कुछ के ग्रोथ बहुत अच्छे होते हैं बट कुछ के रूट सिस्टम बहुत ही कमज़ोर होते हैं, और बहुत सारे bonsai ऐसे होते हैं जिसका रूट बहुत स्ट्रांग होता है बट ऊपर के कटिंग्स उनके डाई बैक कर जाते हैं। सो गाइस हमें ऐसे ही कर कर के हमें सीखना पड़ेगा, पर हमें कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। जो यहाँ पे मदर प्लांट है हमारा वो अभी भी हंसता खेलता ग्रो कर रहा है और देखिए ये पहले से काफ़ी ज़्यादा लंबा हो गया है। सो गाइज़ अभी हम लोग इसको ग्रो करेंगे बहुत ज़्यादा, फिर इसमें से बाकी हम कटिंग करेंगे। एक चीज़ हमने सीखी है कि serut bonsai को हमें सिर्फ मानसून के टाइम पे ही प्रूनिंग या कटिंग लगानी है। So guys I hope you like this video. Please मेरे वीडियोस को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, ऐसे ही हमारा फैमिली बढ़ता रहेगा। Thank you very much.